जे राम जी की दोस्तों सभी बड़ों के चरणों में प्रणाम और छोटों को देर सार अप्यार आज हम एक बहुत ही जरूरी विश्या पर बात करने के लिए पस्तित हुए है जो लोग नई है और नए मेरे साथ जुड़े हैं मेरे चैनल सस्क्राइब करें लाइक करें और शेयर करें देखिए मैं एक एस्ट्रोजर हूँ यह आप लोग सभी जानते हों लेकिन प्रोफेशन से मैं एक टीचर हूँ मेरी इकुद की अकैडमिया है मैं कॉम्पेटिशन की तयारी कराता हूँ और कई सालों से बच्चों को पढ़ा रहा हूँ मैं आज आपको कुछ ऐसे उपाय बताऊंगा जिससे आने वाले एक्जामों में आप बहुत अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हों चाहे वो स्कूल में पैढ़ने वाले विद्यारती हैं किसी भी तरह की कॉम्पेटिशन की तैयारी करते हैं मेरी लग आपके हाथ में मेरे हाथ में तो सिर्फ बताना है मैं अपनी अकैडमी के सभी बच्चों को इस तरह के उपाय बताता हूं और आज तक कोई ऐसा बच्चा नहीं है जिसके शायद नोकरी नाले की हूँ कोई भी नहीं है और दूसरी बात जो छोटी क्लासिस के बच्चे हैं 11 12 10 वो भी उपाय करें जिससे कि उनके मांक्स बहुत अच्छा है आज की वीडियो में मैं आपको दो ऐसे उपाय बताता हूं जिससे आपके पढ़ने की कैपैसिटी अच्छी होगी और आपके मांक्स बहुत अच्छा हैं सबसे पहला उपाय सुनिए आप जब भी पढ़ने बैठें जब भी पढ़ने बैठें तो पूर्व दिशा की तरफ मुख करके बैठें इस से आपकी सकारात् suggesting सोच रहेगी कि आपका मन शांत रहेगा जब मन शांत होता है तबी जो है हमारा दिमाख अच्छे से वर्क करता है, इसलिए हमेशा पूरुप दिसा की तरफ मुझ कर गे बैठें, जब भी आप बैठें, पढ़ने के लिए, दूसरा उपाय क्या करें, कोई भी एक्जाम हो, चाहिए वो competition का एक्जाम है, ये school का एक्जाम है, आप कभी भी hard work ना करें, smart work करें, work करना बहुत जरूरी है, कारी बहुत जरूरी करना, गीता में लिखा गया है, बगवान स्रीकेश ने का आए, कि कोई भी work को कारी करना, जीवन के लिए बहुत अनिवारी है, smart work से मेरा मतलब क्या है, hard work की मैं क्यों मना करना हूँ, smart work क्या होता है, ऐसा work जिसमें बहुत अच्छे हम गेन कर सके, और हमें महनत कम करने पड़े, वह क्या है, आप 10 साल तक के question paper उठाईए, कोई भी exam है, आप 10 साल तक के question paper उठाईए, और उसमें देखें, maximum किस type के question आपके repeat हो रहे है, किस topic से related आपके question repeat हो रहे है, उन question के उपर अधिक से अधिक अभ्यास करें, कोई भी question paper ह उसमें आप इस तरह के points यूज़ करें, 10 साल तक के paper उठाकर, और देखें कि ज्यादातर question किस तरह के आए है, किस किस topic पे examiner अधिक focus कर रहा है, या examiner किस type के question को डाल रहा है, इस पर ज्यादा ध्यान दे, इन paper को पहले उठाकर आप शुरूआत अभी से करें, जो बच्छ करा कैसा है, यादा है, विदिएराई के टाल है, झाल है, तरह करें जे साओता है, जे आएपने आपयां, जे अए है